Construct a equilateral equilateral triangle each of whose sides measure 6.2 centimeter. Measure each one of its angles. कर रहा है कि आपको एक equilateral triangle construct करना है जिसके प्रत्येक साइड्स का जो लेंथ है 6.2 सेंटीमीटर है, तो बताना है कि उसके प्रत्येक एंगल कितना होगा, उसको मेजर करना है। ठीक है, तो चलते हैं, एक पेपर लेते हैं, then उस पर वर्क करते हैं। ठीक है, तो देखिए, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले जो है हम जो है इस रफ स्केच तैयार करेंगे। तो मान लेते हैं कि यह हमारा जो है क्या है, ए बी मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ए बी मान लेते हैं। अब इस ए बी लेंथ के जो ए बी जो लेंथ है इसकी कितने मेजर है, 6.2 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे ए बी हो गया, तो ये भी B, A B C, A B C, तो ये भी 6.2 होगा, ये भी 6.2 होगा। अब इसको देखते हुए हमें क्या करना है, एक equilateral triangle construct करनी है। ठीक है, तो देखिए, तो क्या करेंगे, हम स्केल लेंगे और स्केल को जो होता है हम यहाँ पे 6.2 centimetre A B length draw करेंगे। देखिए, मान लेते हैं यहां से आपका आगे 6.2, देखिएगा, तो यहां से 6.2, 6, 6, 6, 6, 6.22, ठीक है, 6.2, ओके। अब हमारा 6.2 हो गया, मान लेते हैं ए हो गया और यह हमारा बी हो गया। अब देखिए ये भी 6.2 है, ये भी 6.2 है, तो क्या करेंगे, हम स्केल फिर अगेन लेंगे और यहाँ पे इसको पॉइंट को मार्क करेंगे और 6.2 देखेंगे कहाँ पे है, यहाँ पे 6.2 है। तो अब 6.2 हमने मेजर कर लिया कि मतलब इसका रेडियस 6.2 हो गया। अब इसको एज ए सेंटर लेके, मतलब देखिए यहाँ पे ड्रॉ करोगे 6.2 करेंगे, यहाँ पे भी 6.2 करेंगे। क्यों? क्योंकि equilateral triangle construct कर रहे हैं, क्योंकि ये भी साइड और ये भी साइड दोनों इक्वल हैं। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कर लिया, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। और उसके बाद सेम जो था, अब ए को एज ए सेंटर लेंगे इससे और फिर इसी रेडियस से यहाँ पे 6.2 करके कट करेंगे, ठीक है। तो देखिए हमने क्या किया, ए को एज सेंटर लेके 6.2 रेडियस लेके आर कट किया, फिर अगेन जो होता है बी को एज ए सेंटर लेके हमने सेम रेडियस का 6.2 का एक आर कट किया और दोनों आर कट हुआ कहीं यहाँ पे, ये इंटरसेक्शन पॉइंट मिल गया। अब क्या करेंगे, यह हमारा कौन सा पॉइंट हो गया होगा, सी हो गया होगा। अब इसको दोनों को ज्वाइन करेंगे, तो ज्वाइन करेंगे तो देखेंगे कि हमारा जो है यहाँ पे मिला देंगे और इसको यहाँ पे मिला देंगे। अब कह रहा है प्रत्येक एंगल को मेजर कीजिए, तो कैसे, तो हम इसके लिए प्रोटेक्टर लेंगे और प्रोटेक्टर को क्या करेंगे, यहाँ पे शिफ्ट करेंगे और देखेंगे ये आपका अच्छा नहीं दिख रहा है, दूसरा प्रोटेक्टर कहाँ है, इसके लिए आप इसको भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। मान लेते हैं यहाँ पे है, तो देखिए अगर आप अच्छा से देखेंगे कि ये पॉइंट यहाँ पे है, देखिए यहाँ देखिए ये पॉइंट यहाँ मार्क किए हैं, तो देखिए यहाँ पे ये लाइन देखिए जो बेस लाइन है यहाँ पे मीट करा दिया, और यहाँ पे देखिए ये 60 डिग्री दिख रहा है, इसका मतलब जो है कि ये एंगल 60 है। अब इसके लिए देखिए तो यहाँ पे देखिए मीट करा दिए, देखिए 60 पे आ गया, 60 पे है यहाँ पे, इसका मतलब ये भी एंगल 60 है। तो देखिए ये भी 60, तो ये भी 60 होगा किससे, जब एंगल के सभी एंगल सम करोगे तो ये भी तो आपका 60 होगा, लेकिन एक मेजर करके बता देते हैं क्या दिक्कत है। फिर इसके लिए क्या करोगे, यहाँ पे कंपास रखोगे, ऐसे एक लाइन के साथ पूरी तरह से मिलाओगे और देखोगे कि यहाँ पे 60 डिग्री पारा, इसका मतलब ये भी एंगल 60 है, ठीक है। कंस्ट्रक्ट कर लिया। अब चलते हैं।